दोस्तों, Indian renewable energy development agency limited यानी ireda की बात करें तो स्टॉक में फ्राइडे को काफ़ी ज़बरदस्त तेजी देखने को मिली। स्टॉक 230 तक पहुंच चुका है, लगातार नई हाई बना रहा है। बत्तीस रुपये का स्टॉक 232 तक पहुंच चुका है। इंट्राडे में इसने 232 का हाई बनाया था, यानी बहुत ही कम समय में एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर रिटर्न दे चुका है। सारे के सारे पीएसयू स्टॉक कमाल कर रहे हैं, चाहे रेलवे के हो या फिर ग्रीन एनर्जी सेक्टर से संबंधित कंपनियां हो, लोगों को मालामाल कर रहे हैं। ये तेजी कब तक जारी रह सकती है? यहाँ पे अब कंपनी का रिजल्ट भी आने वाला है, रिजल्ट की क्या संभावना रह सकती है। इसके अलावा कुछ बड़ी गुड न्यूज और है जिसको समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इसके अलावा अगर हम reliance power की बात करें तो फ्राइडे को reliance power में भी काफ़ी अच्छी तेजी देखने को मिली। यहाँ पे भी एक बड़ी गुड न्यूज है जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। लेकिन jp power में गिरावट थी, क्या jp power में आने वाले इसमें तेजी बनेगी या स्टॉक नीचे की तरफ आएगा? वैसे कंपनी ने बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट दिया था क्वार्टर फोर का, क्या क्वार्टर वन में भी वैसी संभावना बनेगी, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। एक और कंपनी को डिस्कस करने वाले जो बहुत ही शानदार मल्टी बैगर रिटर्न दे चुकी है, एक रुपये से जो स्टॉक नीचे था वो सौ रुपये तक पहुंच चुका है और अब दे रही है कंपनी bonus. लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले इंडियन रिन्यूएबल एनर्जी की बात कर ले तो देख सकते हो कि 229 पर क्लोजिंग थी, 3.86% की शानदार तेजी देखने को मिली। इंट्राडे में 232 का इसने हाई बनाया, यानी बत्तीस रुपये का जो आईपीओ था वो 232 तक गया, काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न दिया। और पिछले पाँच ट्रेडिंग सेशन में 16% की शानदार तेजी बन चुकी है, काफ़ी ज़बरदस्त दौड़ लगा रहा है। अब कंपनी 12 जुलाई को अपना क्वार्टर वन का रिजल्ट डिक्लेयर करने जा रही है और आप देख सकते हो कि रिजल्ट बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है। काफ़ी शानदार इनके अभी आंकड़े जो इन्होंने जारी किए थे वो काफ़ी अच्छे, कम, बहुत ही शानदार इन्होंने लोन बांटा है। कंपनी ने पिछले दिनों 1500 करोड़ की बॉन्ड्स के माध्यम से फंड रेजिंग भी की, क्योंकि कंपनी देखो ग्रीन एनर्जी सेक्टर में फंड प्रोवाइड करती है, हंड्रेड परसेंट उनका बिजनेस है ग्रीन एनर्जी के प्रोजेक्ट को फाइनेंस करने का। कंपनी नवरत्न का दर्जा हासिल कर चुकी है। अब देख सकते हो कि पिछला जो रिजल्ट बहुत ही ज़बरदस्त था, आशा करें कि इस बार भी क्वार्टर वन उससे भी शानदार हो सकता है और उसके बाद इसकी जो शेयर की प्राइस है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ सकती है। और ये बात मैंने आपको लगातार बोली है कि इसके अंदर बहुत सारा पोटेंशियल है। सरकार जिस तरह से ग्रीन एनर्जी सेक्टर को प्रमोट करी है, स्टॉक कमाल कर सकता है। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, central government green energy sector के लिए और कुछ बड़े ऐलान कर सकते हैं। इस बजट के दौरान भी यहाँ पे कुछ नई अनाउंसमेंट हो सकती है।
तो सरकार यहाँ पे प्रपोजल लाने जा रही है जिसमें आर ई कनेक्टिविटी इंडिया के हर स्टेट से उसको जोड़ने की, यानी रिन्यूएबल एनर्जी के माध्यम से जो बिजली की निर्माण की जाए, चाहे वो राजस्थान से हो तो उसको पंजाब या फिर उत्तराखंड में पहुंचाया जा सके, इस तरह से कनेक्टिविटी की जा रही है ताकि जो बिजली का जो निर्माण हो उसको वेस्ट न किया जाए और स्टोरेज की इतनी प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पे देखो कि इसके लिए इंटर स्टेट ट्रांसमिशन सिस्टम के तहत देखें तो जो इसमें एक टैक्स में राहत है वो भी सरकार की तरफ से दी जा रही है और आने वाले समय और कुछ बड़े फैसले लिए जाते हैं, कुछ इंसेंटिव दिया जा सकता है। तो आने वाले समय आप देखो कि चाहे सोलर हो या विंड एनर्जी, ज़्यादा से ज़्यादा उसका निर्माण करने के लिए कंपनियां प्रेरित होगी, क्योंकि बिजली उनको कहीं पर भी बेचने की छूट होगी। तो ये समझ सकते हो इसका बड़ा बेनिफिट तो होगा ही होगा और ऐसे में ireda के लिए यहाँ पे बड़ा रोल दिखाई देगा। इसके अलावा जो बड़ी गुड न्यूज़ है कि वर्ल्ड बैंक ने 1.5 बिलियन डॉलर के फंड को यहाँ पे अप्रूवल कर दिया इंडिया में ग्रीन ग्रीन एनर्जी सपोर्ट देने के लिए। अब ये देख सकते हो कि जो वर्ल्ड बैंक की तरफ से जो बड़ा फंड मिलेगा तो नेचुरली आप देखो कि यहाँ की जो फाइनेंस कंपनी है वही वर्ल्ड बैंक से वो फंड लेके यहाँ पे इन कंपनियों को प्रोवाइड करेगी। तो ऐसे में देख सकते हो कि एक काफ़ी बड़ा फंड वर्ल्ड बैंक से मिल सकता है और ऐसे में ireda इस फंड का इस्तेमाल करेगी ग्रीन एनर्जी सेक्टर की कंपनियों को देने में और इससे इसका बिजनेस बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो एक के बाद एक जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है वो इशारा करिए कि आने वाले समय ireda में तूफानी तेजी आ सकती है और 12 जुलाई का हमें इंतजार करना होगा। रिजल्ट के बाद यहाँ पे एक अच्छी संभावना बिल्कुल बन जाएगी। अब चलते हैं हम reliance power की तरफ। तो 29.07 पर स्टॉक फिर से आ चुका है। देख सकते हो कि 3.42% की ज़बरदस्त तेजी देखने को मिली और इसके पीछे है बहुत बड़ी गुड न्यूज। यहाँ पे देख सकते हो कि अनिल अंबानी के ऊपर महाराष्ट्र सरकार की तरफ से एक बहुत बड़ा यहाँ पे उनको सपोर्ट दिया गया है। जो उनका लोन था बैंकों का वो महाराष्ट्र सरकार चुकाएगी। तो महाराष्ट्र की जो एकनाथ शिंदे सरकार है उन्होंने Mumbai metro line metro one का जो अधिग्रहण करने की योजना थी उसको फिलहाल टाल दिया, लेकिन कैबिनेट की तरफ से देख सकते हो कि एमएमआरडीए की एग्जीक्यूटिव कमेटी को निर्देश दिया है कि वह मेट्रो वन प्राइवेट लिमिटेड के 1700 करोड़ रुपए के लोन का निपटारा करने का मूल्यांकन करे। मेट्रो वन मुंबई की सबसे पुरानी मेट्रो लाइन है। इस पर हर दिन करीब 4.6 लाख यात्री सफ़र करते हैं। यह एकमात्र ऐसी मेट्रो लाइन है जिसे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के आधार पर बनाया गया था, जिसमें Reliance infra promoted special purpose vehicle Mumbai metro one private limited द्वारा संचालित की जाती है। यानी अनिल अंबानी की ये कंपनी है और आप देख सकते हो कि इसमें 74% की जो हिस्सेदारी है वो रिलायंस इंफ्रा की है और आपको ये पता होगा रिलायंस इंफ्रा की सब्सिडीज कंपनी reliance power है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि इस मेट्रो प्रोजेक्ट के ऊपर छः बैंकों का कर्ज है, जिसमें State Bank of India, IDBI bank, Canara bank, Indian bank, bank of Maharashtra और यहाँ पे यूके की बैंक का बकाया है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि सत्रह करोड़ करोड़ के जो लोन निपटारे का जो फैसला है, जिसका अब मुंबई महाराष्ट्र सरकार इसके ऊपर फैसला ले रही है, इससे आप देख सकते हो कि रिलायंस इंफ्रा को भी राहत मिली और reliance power को भी राहत मिली।
तो देख सकते हो कि ये एक बड़ा टेंशन है जो कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये देख सकते हो जिस समय अनिल अंबानी एक के बाद एक अपने निपटारे करे, सत्रह सौ करोड़ का भारी भरकम निपटारा हो जाता है, तो इससे काफ़ी बड़ी राहत मिल जाएगी अनिल अंबानी को और कंपनियों को भी उनके। अभी फ़िलहाल अनिल अंबानी के पास reliance power और रिलायंस इंफ्रा के सिवाय कोई बिजनेस बचा भी नहीं है। ऐसे में महाराष्ट्र सरकार का ये जो बड़ा फैसला है, सत्रह सौ करोड़ की मदद का ऐलान जो बैंकों का कर चुका है अगर, तो देख सकते हो कि इससे इनको बड़ी राहत तो मिलेगी और इनके आने वाले समय ये बिजनेस आगे आसानी से कर पाएंगे। तो ओ ओ टी एस के बाद छः बैंकों के साथ मीटिंग का प्लान लगाया गया, जिसमें उन साथ में मिलकर सेटलमेंट किया जाएगा। और ये देख लो कि छब्बीस जून को कैबिनेट मीटिंग में ये फैसला हुआ है कि ये सेटल वन टाइम सेटलमेंट कर लिया जाए। तो कुल मिला के एक देख सकते हो कि एक बड़ी प्रक्रिया से बाहर निकल सकता है और इसका फ़ायदा यहाँ पे देखने को बिल्कुल शेयर के ऊपर मिला है। अब reliance power ने अपने ऑलरेडी सारे कर्ज को चुका दिया है। कंपनी अब क्वार्टर वन की तरफ जा रही है। क्वार्टर फोर में कंपनी के आंकड़े थोड़े ठीक नहीं थे, कंपनी कर्ज में थी। आप देखें तो रिवेन्यू टू थाउजेंड करोड़ के आसपास, जहाँ पे fifteen point four two percent की ईयर ऑन बेसिस पे वृद्धि देखने को जरूर मिली, लेकिन नेट इनकम 397 करोड़ के आसपास माइनस में रही, जहाँ पे 223 परसेंट की देख सकते हो कि ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली। और net profit margin minus nineteen point nine one percent है, जहाँ पे टू हंड्रेड सेवन परसेंट की ईयर ऑन बेसिस पर गिरावट देखने को मिली। तो इस बार देखना होगा रिजल्ट किस तरह से बेहतर होता है, उसके बाद यहाँ पे अच्छी तेजी बन सकती है। लेकिन स्टॉक अपने आईपीओ प्राइस से बहुत नीचे, आने वाले इसमें जिस तरह से कंपनी कर्ज मुक्त हुई है, स्टॉक कमाल कर सकता है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट के लिए अच्छा मौका है, खरीदारी करें। चलते हैं jp power की तरफ। तो यहाँ पे 18.61 पर क्लोजिंग थी, 2.21 परसेंट की गिरावट देखने को मिली। वैसे तो इंट्राडे में 19.23 तक स्टॉक गया था, लेकिन बिकवाली आ गई, उस वजह से स्टॉक नीचे आया। अब यहाँ पे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, jp power को सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया गया है अलंकित असाइनमेंट लिमिटेड की तरफ से, जो इनकी रजिस्ट्रार और शेयर ट्रांसफ़र एजेंसी है। उन्होंने क्वार्टर वन के लिए यहाँ पे देखो कंपनी की तरफ से उनका जो भी सारा निपटारा था उसको करके उसका शेयर ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट उनको प्रोवाइड कर दिया गया है। तो कंपनी के शेयर जो फिजिकल रूप से हो या फिर डीमैट रूप से, वो सारे के सारे अलंकित के पास है। और देख सकते हो कि इसमें किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसकी जानकारी दी गई है। तो jp power के शेयर एजेंट की तरफ वो उन्होंने ये अपना जो फ़र्ज था वो निभा के यहाँ पे उन्होंने सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर दिया है। jp power की बात करें तो क्वार्टर वन बहुत ही अच्छा था। देखिए देखो रिवेन्यू प्रॉफिट बढ़ा है। मार्च 2023 में 1385 करोड़ के आसपास रिवेन्यू था, जो मार्च 2024 में 1864 करोड़ तक पहुंचा। काफ़ी ज़बरदस्त रिवेन्यू बढ़ा और प्रॉफिट में तो कंपनी लॉस से आई है। मार्च 2023 में 43.99 करोड़ का लॉस था, जो मार्च 2024 में 589 करोड़ का ज़बरदस्त प्रॉफिट हुआ। तो भारी भरकम लॉस से कंपनी ज़बरदस्त प्रॉफिट में आई और बहुत भारी प्रॉफिट हुआ है। ये प्रॉफिट है, ये इशारा करा कि आने वाले इसमें कंपनी का प्रदर्शन अच्छा रह सकता है और ऐसे में ये स्टॉक कमाल कर सकता है। निवेश करना चाहिए आपको लॉन्ग टर्म का नजरिया लेके।
अब चलते हैं उस स्टॉक की तरफ जो हमें बहुत ही शानदार बोनस देने जा रहा है। तो यहाँ पे हम बात करें अलायंस इंटीग्रेटेड मेटालिक्स की, 93 पर स्टॉक है, 1.37% की तेजी देखने को मिली, लेकिन ये स्टॉक बहुत बड़ा मल्टीबैगर साबित हुआ है। मात्र 74 पैसे के आसपास स्टॉक था कोविड काल में 2020 में, जो इस समय 93 के आसपास है। ये देख सकते हो कि इसने जो करीब 1300% का बम्पर रिटर्न दिया है और आप देख सकते हो कि आने वाले समय बहुत बेहतर रिजल्ट की संभावना बन रही है। अब कंपनी 2-1 के रेशो में bonus share जारी करने जा रही है। इसकी एक्स बोनस डेट है 11/7/2024 और रिकॉर्ड डेट भी है 11/7/2024। तो अगर आप शेयर इस समय खरीदते हो तो आपको बोनस का फ़ायदा बिल्कुल मिल सकता है। और पहले ही ऑलरेडी इसने मल्टी बैग रिटर्न तो दिया है। छोटा सा पेनी स्टॉक जिसकी प्राइस वन रुपीज़ से नीचे थी वो लगभग हंड्रेड रुपी तक पहुंच चुका है। और कंपनी का बिजनेस की बात करें तो कंपनी यहाँ पे हैवी स्ट्रक्चरल मशीन बनाती है, इक्विपमेंट बनाती है, जिसमें पावर प्लांट्स के लिए, रोड्स के लिए, रेलवेज के लिए ब्रिज बनाती है, स्टील प्लांट्स हो, ऑयल और गैस इंडस्ट्रीज हो, इस तरह से बड़े-बड़े सेक्टर के लिए स्ट्रक्चर बना के देती है। तो काफ़ी मजबूत इसका पोर्टफोलियो है और इस समय इसके फ़ायदा भी देखने को मिला और जिस वजह से इसकी प्राइस बढ़ी और ये छोटा पेनी स्टॉक बड़ा धमाका कर चुका है। आने वाले समय शानदार प्रदर्शन कर सकता है, तो बोनस के लिए इसमें आप दाव लगा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.